हेलो दोस्तों, welcome back to the channel Srishti study point. UP police constable की जो भर्ती के लिए एग्ज़ाम हुआ था उसकी फाइनल आंसर की जो है वो वेबसाइट पर आ चुकी है। यह है लिखा है अंतिम उत्तर कुंजी। इसमें बहुत सारे चेंज हुए हैं, बहुत सारे क्वेश्चन जो हैं उनके आंसर गलत थे, बहुत सारों के एक से ज़्यादा विकल्प जो है वो सही थे, बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे हैं जिनके आंसर्स को चेंज किया गया। ये सारी यहाँ पर अपडेट दी गई है और कहाँ पर आप इस आंसर की को देख सकते हैं, ये सब यहाँ पर लिखा हुआ है। तो पूरा ये ले रखा है कि जो एग्ज़ाम इन इन डेट्स में हुआ था इसको लेकर पूरी आपत्तियाँ मांगी गई थी। आपत्तियाँ मांगने के बाद ये पाया गया कि ये देखिए यहाँ पूरा लिखा है, किए जाने के बाद समस्त दस पालियों में जो एग्ज़ाम हुआ था उसमें कुल सत्तर प्रश्नों को लेकर आपत्तियाँ उचित पाई गई। सत्तर प्रश्नों को लेकर इसमें देखिए ये पच्चीस प्रश्न ऐसे थे जिनके उत्तरों में त्रुटिपूर्ण होने के कारण प्रश्नों को निरस्त किया गया है। और निरस्त करने के बाद इन्होंने अपने जो इनका विज्ञापन आया था उसमें एक आता अगर क्वेश्चन को निरस्त किया जाएगा तो उसके लिए जो है किसी को नंबर नहीं मिलेगा, इस तरह से कहा था। लेकिन यहाँ पर फिर ये याचिका पड़ी है, अब याचिका के अकॉर्डिंग होगा कि आपको नंबर मिलेगा या नहीं मिलेगा। जो भी ये रिट पड़ी हुई है उस रिट के अनुसार जो है व्यवस्था की जाएगी। पूरा लिखा है आवंटित अंकों को लेकर किस तरह से अंकों का आवंटन होगा। पच्चीस तो ये प्रश्न होगा, ट्वेंटी नाइन प्रश्न ऐसे थे जिनमें एक से अधिक विकल्प सही थे। जैसे आपको एक आंसर देना था लेकिन वहाँ क्या था, दो सही थे, दो आंसर ठीक है, तीन आंसर सही हैं, चारों ही सही हैं। तो इसमें है अगर इस संबंध में निर्णय किया गया है यदि अभ्यर्थी ने ये वाला प्रश्न किया है और उसमें से सही विकल्पों में से, ठीक है, मान लीजिए पहला और दूसरा सही है किसी क्वेश्चन का और उन दोनों में से किसी एक को बच्चे ने सही कर दिया या किसी के तीन सही हैं ऑप्शन और उन तीनों में से किसी एक को आपने सही टिक किया है, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है, कोई भी नहीं लिखा है सही प्रश्न के जो प्रश्न के सही उत्तर में से, ठीक है, याद रखिएगा सही विकल्प में से किसी एक विकल्प को अगर भरा है तो उसको एक नंबर उसका नंबर मिलेगा, ठीक है, जो भी उसका रहेगा। ऐसा नहीं है मान लीजिए कोई भी क्वेश्चन है उसके पहला और दूसरा सही है, तीसरा गलत है और चौथा भी गलत है और आपने तीसरे पे टिक किया तो आपका गलत ही माना जाएगा। इस चीज़ को दिमाग में रखिएगा। और ये दोनों सही है, इन दोनों में से अगर आपने किसी एक पर टिक किया है, किसी एक का गोला भरा है, तो आपका ये आंसर सही माना जाएगा। ये बात यहाँ पर कही गई है। सोलह प्रश्न ऐसे हैं जिनके विकल्पों में परिवर्तन किया गया है। आप खुद देखिए कितने प्रश्न हो गए, ठीक है। तो ये सब बात है यहाँ पर। इसके साथ साथ आप वेबसाइट पे जाएंगे, जो बोर्ड की वेबसाइट है उस पर लिंक दे रखा है, इस लिंक के थ्रू जाकर आप ये देखिए, ये पूरा लिंक दे रखा है, इस लिंक पर जाकर ये पूरा है, उपलब्ध लिंक है, उस पर अपना रजिस्ट्रेशन नंबर, जन्मतिथि और प्रश्न पुस्तिका क्रमांक की सहायता से लॉगिन करेंगे। आप प्रश्न पुस्तिका क्रमांक भरेंगे तो प्रत्येक अभ्यर्थी अलग अलग अपनी अपनी अंतिम कुंजी को नौ ग्यारह दो हज़ार चौबीस यानी कि नौ नवंबर दो हज़ार चौबीस तक देख सकेगा। अपना आप जैसे ही प्रश्न पुस्तिका क्रमांक भरेंगे तो आपको अपनी ही आंसर की देखने को मिल जाएगी। ये चीज़ यहाँ पर बहुत सही है। इसके बाद यहाँ पर ये इन्होंने पूरा दिया है, उपरोक्त भर्ती संबंध प्रक्रिया के अंतर्गत निर्गत की जा रही उत्तर कुंजी ये जो है वो अंतिम है, इसके बाद कोई भी कुंजी नहीं आएगी। इसके पश्चात प्रश्नों और, और उनसे उनके जो उत्तर हैं उनके विकल्प या उत्तर कुंजी पर किसी भी प्रकार की कोई आपत्ति नहीं ली जाएगी और ना ही उस पर कोई विचार किया जाएगा। अब अगर आपको किसी क्वेश्चन पर डाउट है, किसी आंसर पर डाउट है, कोई और डाउट है, कोई भी यहाँ पर आपका डाउट जो है क्लियर नहीं किया जाएगा, ना उससे संबंधित आपसे कोई जो है विचार किया जाएगा आपके प्रश्न का, है ना, आपसे कोई भी आपत्ति नहीं ली जाएगी। चयन के अगले प्रक्रम जैसे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, पीएसटी जो है यानी कि आपका फिजिकल टेस्ट के लिए उपयुक्त जो अभ्यर्थियों की सूची तथा जो भी पूरा अपडेट होगा वो वेबसाइट पर बाद में प्रकाशित किया जाएगा कि कितने बच्चे इन्होंने पास किए, कौन-कौन बच्चे जो हैं वो फिजिकल देंगे, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किनका होगा, वो सब बाद में बताया जाएगा। यद्यपि इस सूचना को वेबसाइट पर अपलोड किए जाने के पर में पर्याप्त सावधानी बरती गई है कि हर बच्चे के लिए आंसर बिल्कुल सही हो, सही से, लेकिन किसी भी प्रकार की अगर तकनीकी त्रुटि है तो उसके लिए आप ये ना सोचें कि आयोग जो है वो, बोर्ड जो है वो जिम्मेदार होगा, ना ही त्रुटि पाए जाने की त्रुटि अंकन में किसी भी प्रकार का लाभ या अधिकार प्राप्त होगा। मतलब आपको ऐसा नहीं कि आप इसके लिए कोई जो है आपत्ति कर पाएँ। ऐसे किसी प्रकरण के संज्ञान में आने पर बोर्ड का निर्णय ही अंतिम होगा। बोर्ड ये देखेगा कि इसमें वास्तव में त्रुटि है नहीं है, टेक्निकल त्रुटि है, क्या त्रुटि है, तो उस पर सुधार खुद बोर्ड करेगा। ठीक है, तो ये चीज़ है। और ये ना सोचे कि ये पूरा लिखा है, देखिए किस फिर भी किसी भी प्रकार की तकनीकी त्रुटि के लिए बोर्ड उत्तरदायी नहीं होगा, लिखा है इसमें, साफ लिखा है इन्होंने, तो इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा आप। और यहाँ पर पूरा इन्होंने क्लियर कर दिया है। और फिलहाल काफ़ी क्वेश्चन ये इसमें दिख रहे हैं पूरे पच्चीस उनतीस सोलह आप जो जोड़ेंगे जब, उसके बाद इसमें पूरे सत्तर क्वेश्चन बैठते हैं। इन सत्तर क्वेश्चन पर जो है जिन बच्चों का अगर यहाँ पर मैं आपको सही बताऊँ कि मेहनत, जो बच्चों ने मेहनत की है, जिन्हें लग रहा है कि मेरा आंसर सही था, आपत्ति दर्ज की है, उनकी ज़रूर मेहनत रंग लाएगी। उसके साथ साथ बहुत से बच्चे ऐसे होंगे जिन्हें भाग्यवश भी, क्योंकि दो ऑप्शन दिख रहे हैं इसमें कौन सा सही है कौन सा नहीं सही है, ये लगा देता हूँ, तो भाग्यवश भी बहुत से बच्चों के नंबर यहाँ पर बढ़ सकते हैं। तो नंबर बढ़ने के बहुत चांसेस हैं, क्योंकि सत्तर क्वेश्चन यहाँ पर गलत होना, सत्तर क्वेश्चन पर आपत्ति सही पाई जाना बोर्ड ने खुद कहा है, तो ये एक बड़ी अपॉर्चुनिटी हो सकती है, बच्चों के लिए अच्छे नंबर आ सकते हैं, मेरिट अच्छी जाएगी इसमें, इसको ध्यान रखिएगा। फ़िलहाल जो बच्चे पास होंगे इसके अंतर्गत उनके लिए ढेरों शुभकामनाएं और वेट कीजिएगा फिजिकल का, लेकिन फिजिकल की तैयारी रेगुलर करती रहिए। जब रिज़ल्ट आ गया तो आप खुद सोचिए, जब अंतिम उत्तर कुंजी का मतलब ही रिज़ल्ट आना है तो फिजिकल के लिए भी बहुत जल्दी डेट आ जाएगी। तो पूरा यहाँ पर आपको अपडेट देना था मुझे। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा और ये जो लिंक दिया है इस पर जाकर अपना जो उत्तर कुंजी ज़रूर चेक करिएगा। वेबसाइट पे जाइए, गूगल पे, ठीक है। वैसे तो आप लोग यूज़ टू हो गए होंगे, गूगल पे वेबसाइट पे जाएंगे, इस वेबसाइट पे लिंक मिलेगा और इस लिंक पर जाकर आप ये अपना रजिस्ट्रेशन नंबर, जन्म तिथि, प्रश्न पुस्तिका क्रमांक डालेंगे तो आपको तुरंत ही अपनी आंसर की दिख जाएगी। वो फाइनल आंसर की है, ये बार बार इन्होंने कहा है, इसके बाद कोई भी आंसर की नहीं आएगी। तो धन्यवाद दोस्तों पूरी वीडियो देखने के लिए।